हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी chicken cheese macaroni. ये मैक्रोनी है 200 ग्राम, इसे मैं बॉईल करके ली हूँ। थोड़ा सा नमक डाली हूँ वन फोर टी स्पून और थोड़ा सा ऑयल एक टेबल स्पून। और ये चीज़ लिए मैं अमूल का, आपके पास जो अवेलेबल हो वो यूज़ करिए। एक टमाटर ली हूँ बारीक चॉप कर कर। ये ली हूँ मैं चिकन 100 ग्राम, आप जितना डालना है डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। मीडियम साइज़ की प्याज एक चॉप कर कर ली हूँ। एक गाजर ली हूँ मैं चॉप करके। दो टेबल स्पून ली हूँ मैं टमाटो केचप। और यह है चार लहसुन की कली, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च बारीक चॉप करके ली हूँ मैं। डार्क सोया सॉस है दो टेबल स्पून। विनेगर ली हूँ मैं एक टेबल स्पून। और एक शिमला मिर्च लेकर मैं उसे भी मीडियम साइज़ में चॉप की हूँ। और रेड चिली सॉस है एक टेबल स्पून। चलिए फिर हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक चम्मच तेल डालूँगी मैं। आप टेबल स्पून से लोगे, पाँच टेबल स्पून लीजिए। हम डालेंगे इसमें जिंजर गार्लिक चॉप किया हुआ और ग्रीन चिली। फ्लेम को हम लो रखेंगे और जिंजर गार्लिक और चिली को हम हल्का सा सोते कर लेंगे। लो फ्लेम पे हम इसे एक मिनट पकाएँगे। इसमें ऐड कर देंगे फिर चिकन। चिकन के मैं छोटे क्यूब्स की हूँ, आपको चिकन जितना डालना है डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर 100 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा ली हूँ। लो फ्लेम पे ही हम इसे तीन से चार मिनट फ्राई करेंगे। चिकन हमारा पूरी तरह से कलर चेंज करना चाहिए और ये हल्का हल्का वाइट होने लगा है। अब मैं लो टू मीडियम रखी हूँ फ्लेम को। हमारे चिकन ने कलर चेंज कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे गाजर। गाजर मैं छोटे साइज़ का एक ली हूँ चॉप कर कर। फ्लेम को हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। गाजर को हमने पहले ऐड किया है, गाजर जल्दी पकता नहीं है इसलिए हम इसे पहले ऐड किए हैं। अब डालेंगे हम इसमें प्याज। एक मीडियम साइज़ की प्याज चॉप कर कर ली हूँ मैं।
और इसे हम प्याज डालकर पकाएंगे दो मिनट। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है। अब हम इसमें डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च पाव चम्मच, वन फोर टेबल स्पून डालेंगे हम ब्लैक पेपर पाउडर। हम इसे प्याज के साथ में दो मिनट फ्राई करेंगे। फिर ऐड कर देंगे टमाटर। आप मेरी रेसिपीज़ देख रहे हैं और अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। और ये हम डाल रहे हैं इसमें एक टमाटर बारीक चॉप कर कर डाली हूँ मैं। आप मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टफुल होती है मेरी रेसिपीज़। हम टमाटर को हल्का सा नरम करेंगे, ज़्यादा नहीं गलाना है टमाटर को। टमाटर डालकर हम तकरीबन एक मिनट इसे फ्राई होने देंगे। फिर ऐड कर देंगे कैप्सिकम। कैप्सिकम हम बाद में ऐड कर रहे हैं, कैप्सिकम जल्दी गल जाती है, इसलिए हम इसे टमाटर के बाद ऐड करें हैं। और शिमला मिर्च को डालकर हम इसे तीस सेकेंड पकाएंगे। फिर इसमें हम सॉसेज डाल देंगे। ये डाल रही हूँ मैं टमाटो केचप, दो टेबलस्पून ली हूँ मैं टमाटो केचप। सोया सॉस है दो टेबलस्पून। अब डालेंगे हम विनेगर एक tablespoon, one tablespoon vinegar. Red chilli sauce one tablespoon. हम इसे फिर मिला लेंगे अच्छे से। एक बार अच्छे से मिलाकर इसमें हम ऐड कर देंगे मैक्रोनी। आप घर पर कभी भी मैक्रोनी बनाओगे, मैक्रोनी को बॉईल होने के बाद एक टेबलस्पून ऑयल ज़रूर डालिएगा, चिपकती नहीं है मैक्रोनी। और ये डाल रहे हैं हम मैक्रोनी। देखिए मैं इसमें एक टेबलस्पून डाली हूँ ऑयल, फूड ऑयल ही डाली हूँ। और ये हमारी मैक्रोनी एकदम खिली खिली है, कोई चिपचिपी नहीं है। मैं 200 ग्राम मैक्रोनी को बॉईल कर कर ली हूँ। ऐसे हम अच्छे से मिला लेंगे। फिर ऐड कर देंगे इसमें चीज़। चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद ना हो तो आप बिल्कुल मत डालिए। इसे ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है मैक्रोनी। चिकन मैक्रोनी बनाए हैं हमने, पर चीज़ से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप एक बार चीज़ वाली बनाकर ज़रूर ट्राई करिए। और ये नमक डाली हूँ मैं हाफ टी स्पून। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। नमक डालकर हम अच्छे से मिला लेंगे। फ्लेम को मैं लो रखी हूँ अभी, हाई फ्लेम नहीं रखना है ना मीडियम रखना है। और ये चीज़ डाल रही हूँ मैं।
आप चीज़ कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको चीज़ ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करिए। अगर आपको चीज़ पसंद ना हो, अगर आपको नहीं डालना है तो मत डालिए। ये चिकन मैक्रोनी ऐसे भी अच्छी लगती है और चीज़ के साथ में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। इसे हम अच्छे से मिलाकर फ्लेम को बंद कर देंगे। हमारी मैक्रोनी गर्म है, हमारा चीज़ जल्दी मेल्ट हो जाएगा। इसे हमें पकाने की अब ज़रूरत नहीं है। और मैं फ्लेम को बंद कर कर इसे नीचे उतार देती हूँ और इसे मैं डिश आउट कर दूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो अपने दोस्तों से शेयर करिए, अपने रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे प्रेस कर दीजिए। और ये मैं डिश आउट कर रही हूँ और इसका लुक देखिए और आप ही बताइए, लग रहा है ना डिलीशियस। और इस पर मैं और चीज़ डाल रही हूँ। हमारी मैक्रोनी अभी भी गर्म है, चीज़ मेल्ट हो रहा है। चिकन मैक्रोनी आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा इसका टेस्ट। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.